हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई यूटीब चैनल आज हम इस टाइब का वायर फ्रेम रेंडर किस तरीके से निकालते हैं वो बनाना सीखेंगे जो बहुत इंपोर्टेंट होता है अगर कहीं पर भी अगर आप पंपनी में जॉब करते हैं तो इस टाइब के रेंडर है जो आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर माई इंस्टिटूट एप डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके पास आईफोन है और आप ODIMMM और यूज़ कर सकते हैं और आप यहां पर जाकर देख सकते हैं और अगर आप मेरी साइट विजिट नहीं किया तो वन विंडो जो वहां पर आपको एक्स्प्रोल करने को मिल जाएंगी तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं तो अब हमें वाइर फ्रेम रेंडर करने हैं तो मैं क्या करता हूं यहां पर एक्स्टेंडिट पैरामेटर में एक टोरस नोट ले लेता हूं हम इसके उपर ही वाइर फ्रेम रेंडर को करके देखेंगे आप कोई भी ऑब्जेक्ट ले सकते हैं वो आपके उपर है अगर आप देखोगे तो इसके वाइर फ्रेम इस तरीके से हैं इसको थोड़ा स्मूथ करने के लिए मैं इसको कर लेता हूं तर्बो स्मूथ ठीक है आप क्या ना मैं टीपोट ले सकते हैं कोई भी ऑब्जेक्ट आप ले सकते हैं इसके उपर आपको वाइर फ्रेंडर को अप्लाई करना है ठीक है यह करने के बाद मैं इसको फ्रेंट पे जाता हूं ठोड़ा ब्रीड के ऊपर रख लेता हूं कुछ यहां पे और कैमरा मैं कोई नहीं लगा रहा हूं क्योंकि ह mist कर आपने अप्जेक्ट को कुछ इस तरीके से आपको अपने यहां पे दिखने वाला है और बढ़िया से भेत्रीन करने हैं तो इस Πर जाके मैं ठोड़ी सी reflection डाल देता हूँ ताकि आपके वीरे plane में थोड़ी सी reflection दीखे यहाँ पर मैं इस पर जाके अब क्या है कि इसको और अच्छे से देखने के लिए अब मेरे को इसको wireframe करना है तो wireframe करने के लिए मैं इसको select करता हूँ मेरे इस माले आप diffuse के सामने इस box पर जाए क्लिक करें और यहाँ पर एक option है वीरे edges text वीरे के अंदर ओके करें तो आपकी वीरे edges आ जाएंगी यहाँ पर white color की है white color में दिखाई नहीं दिया तो आप इस पर क्लिक करके अगर wire का color black कर दोगे तो आप देखोगे इस तरीके से आपके black color का यहाँ पर object आ जाएगा जितनी भी wires है वो आपको यहाँ पर देखने लग जाएंगी तो कोई भी color आप चूज कर सकते हो कि आप यहाँ पर color में देखें तो दो ही चीज है दो से तीन चीज है जो आप यहाँ पर यूज कर सकते हो फर्स्ट है कलर चेंज करना अब एक अगर आप hidden edges on करते हो तो hidden edges होती है कुछ जैसे triangular form में hidden edges होती है यह अगर आप on करना चाहें तो आप hidden edges की help से on कर सकते हैं और दूसरा important चीज है वो है pixel width जो यह lines आपने बनाई है इसकी width आपको कितनी रखनी है अभी तो 1 है by default अगर मैं 2 कर देता हूं तो जो देखो यह lines है इनकी width आपके बढ़ जाएगी और इस तरीके से आपको दिखना लग जाएगा 3 करोगे और width बढ़ जाएगी कम करनी है 0.5 कर दिया 0.5 की help से आप इस तरीके से width को कम या ज्यादा कर सकते हो तो यह था wireframe render बाकी सारी चीज है तो नॉर्मल है इसमें आपको करने की जूट भी जूट पढ़ने वाली है तो यह चीज है जो आप wireframe render के लिए use कर सकते हो इस लगे प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बिल्कुल मत भूलने तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में thank you so much दोस्तों तब तक के लिए बंदे मात रहते हैं